जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है success world MCQ चैनल पर। तो चलिए आज की इस वीडियो में group d एग्जाम के लिए साइंस के 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर आए हैं। आप लोग एग्जाम में बैठने से पहले इस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लेना, क्योंकि ये सभी प्रश्न आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प करने वाला है। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन है, हरे पौधों को कुल कितने पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है? आपको प्रत्येक प्रश्न के लिए मैक्सिमम फाइव सेकंड का टाइम दिया जाता है। प्रत्येक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में आंसर टाइप करते जाना है। तो देखिए, हरे पौधों को कुल सत्रह पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। ऑप्शन बीस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सत्रह पोषक तत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, हाइड्रोफाइट कहते हैं। चलिए आंसर करेंगे, हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं? टाइम्स अप। तो देखिए, बिना मिट्टी का पौधा जो होते हैं उनको हाइड्रोफाइट बोला जाता है। ऑप्शन बीस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपीफाइट वे पौधे हैं जो दूसरे पौधों पर आश्रित होते हैं। किस लिए आश्रित होते हैं? आप लोगों को आंसर करना है। तो देखिए, एपीफाइट वे पौधे होते हैं जो दूसरे पौधों पर आश्रित होते हैं यांत्रिक अवलंबन के लिए। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, सबसे अधिक लोहा किसमें पाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आंसर करेंगे, सबसे अधिक लोहा किसमें पाया जाता है? तो हरी सब्जियों में सबसे अधिक लोहा पाया जाता है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। हरी सब्जियों में मेथी के पत्तों में सबसे अधिक लोहा पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से अंकुरण के लिए सामान्यतः किसकी आवश्यकता नहीं होती है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। प्रत्येक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में आंसर करने हैं। तो देखिए, अंकुरण के लिए सामान्यतः किसकी आवश्यकता नहीं होती है? तो प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में जल के ऊपर की ओर गति क्या कहलाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आंसर करेंगे, पौधों में जल के ऊपर की गति को क्या बोला जाता है? तो रसारोहण कहलाता है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, रसारोहण। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए आवश्यक कौन नहीं है? सोच समझ का आंसर करना है। चलिए, तो देखिए, पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए कौन आवश्यक नहीं है? तो सोडियम। ऑप्शन इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बाकी कैल्शियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस ये सभी आवश्यक है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण में किसका ऑक्सीकरण होता है? चलिए आंसर करेंगे। और फ्रेंड्स, सेशन के एंड में अपना अपना स्कोर जरूर देना है कि आपने 25 प्रश्नों में से कितने प्रश्नों के सही सही जवाब दिए हैं। तो प्रकाश संश्लेषण में किसका ऑक्सीकरण होता है? जल का ऑक्सीकरण होता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। जल का सूत्र क्या होता है? एच टू ओ होता है। और एक होता है भारी जल, भारी जल का सूत्र होता है डी टू ओ। दोनों को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, कौन सी जीवन प्रक्रिया रासायनिक ऊर्जा में बदलती है? चलिए आंसर करते जाएंगे। सारे प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड लिए गए हैं, वही प्रश्न लिए गए हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो देखिए, कौन सी जीवन प्रक्रिया रासायनिक ऊर्जा में बदलती है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी श्वसन। डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, मछली निम्नलिखित की सहायता से सांस लेती है। ये प्रश्न कई एग्जाम में पूछा गया है। ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा। तो देखिए, मछली निम्नलिखित की सहायता से सांस लेती है, गिल के द्वारा। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, मनुष्य का सामान्य तापक्रम लगभग कितना होता है? चलिए टाइम्स अप। तो देखिए, मनुष्य का सामान्य तापक्रम फ़ारेनहाइट में अंठानवे डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, लगभग होता है अंठानवे दशमलव छः, याद रखना है। आपको ऑप्शन में जो मिले वो टिक करना है। और सेल्सियस में पूछे तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है, सभी को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, साबुन को जल में घुलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? चलिए टाइम्स अप। तो देखिए, साबुन को जल में घुलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? घट जाता है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, स्वचालित वाहनों में प्रयुक्त द्रव चालित ब्रेक किसका सीधा प्रयोग है? यानी कि पूछा जा रहा है स्वचालित वाहनों में प्रयुक्त द्रव चालित ब्रेक जो है ये किसके नियम पर आधारित है? तो इसका राइट आंसर है पास्कल नियम। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया एग्जाम में। चलिए आंसर करते जाएंगे। टाइम्स अप। तो देखिए, चार डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है? जल का घनत्व अधिकतम होता है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी पर तैरती वस्तु का आभासी भार है। सभी ऑप्शंस को सही से देखिए।
चलिए तो देखिए पानी पर तैरती वस्तु का आवासीय भार शून्य होता है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल पृष्ठ पर लोहे के टुकड़े के न तैरने का क्या रीजन है? चलिए आंसर करते जाएंगे। तो देखिए जल पृष्ठ पर लोहे के टुकड़े का न तैरने का रीजन है लोहे द्वारा विस्थापित जल का भार लोहे के भार से कम होता है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्प्लावी बल निर्भर करता है। चलिए आंसर करेंगे, उत्प्लावी बल किस पर निर्भर करता है? तो देखिए उत्प्लावी बल जो है ये विस्थापित तरल के भार पर निर्भर करता है, याद कर लीजिए। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की थी? चलिए आंसर करते जाएंगे। लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की थी? तो ये की थी आर्किमिडीज ने। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेल दीप में बत्ती का तेल किसके कारण ऊपर उठता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तेल दीप में बत्ती का तेल किसके कारण ऊपर उठता है? तो ये उठता है केशिका क्रिया के कारण। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, केशिका क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोमीटर किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए हाइड्रोमीटर जो है ये वायुमंडल में व्याप्त आर्द्रता को मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। इसी के साथ राइट आंसर ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, एक दी गई वायु के आयतन में जलवाष्प की मात्रा को जाना जाता है। चलिए आंसर करते जाएंगे। तो देखिए 21 नंबर प्रश्न का राइट आंसर अगर आपने डी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। एक दी गई वायु के आयतन में जलवाष्प की मात्रा निरपेक्ष आर्द्रता के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, सी ए सी ओ थ्री में कार्बन का प्रतिशत कितना है? तो देखिए सी ए सी ओ थ्री में कार्बन का प्रतिशत कितना होता है? इसका सही जवाब है 12% होता है। और ये सी ए सी ओ थ्री किसका नाम है? तो कैल्शियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, हड्डियों और दांतों का मुख्य संगठक क्या है? चलिए आंसर करेंगे। टाइम्स अप। तो देखिए हड्डियों और दांतों का मुख्य संगठक कैल्शियम फॉस्फेट है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ये भी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, दूध किसका उदाहरण है?
चलिए आंसर करेंगे, दूध किसका उदाहरण है? तो देखिए आप सभी जानते हैं दूध जो है ये इमल्सन का उदाहरण है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और फ्रेंड्स अगर आप लोगों को ये सेशन अच्छा लग रहा है तो सभी लोग सेशन को लाइक करें और सेशन को शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और आखिरी प्रश्न है, हैलोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरण करता है। चलिए आंसर करेंगे, हैलोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरण करता कौन है? इसका सही जवाब है फ्लोरीन है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो आज के सेशन में ग्रुप डी एग्जाम के लिए आपको 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस के प्रश्न को कराया गया। ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।